Hello friends, welcome to my channel. तो वीडियो में जैसे पीजीटी के यहाँ पर रिस्पॉन्स शीट के बारे में बात करने वाले कि आप लोग का यहाँ पर रिस्पॉन्स शीट या फिर फाइनल आंसर की या फिर एक इंपॉर्टेंट नोटिस यहाँ जो है कब तक आप लोग का जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि यहाँ बहुत से स्टूडेंट फिलहाल परेशान है कि सर अभी तक जो कोई अपडेट यहाँ पर जारी नहीं किया गया है। दस तारीख तक आप लोग का लिंक एक्टिवेट था रिस्पॉन्स शीट का, लेकिन उसके बाद वहाँ पर जो बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो है वहाँ पर ऑप्शंस को फेरबदल कर दिया गया था, जिसको लेके वहाँ पर जो है आप लोग का वहाँ पर जो है जाँच करने का मांग रखा गया, ठीक है। तो ये जांच कब तक यहाँ पर कंप्लीट होगा, कब तक आप लोगों का जो आगे का प्रोसेस स्टार्ट होगा, तो उसके बारे में डिटेल डिस्कस करने वाले। तो रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को लास्ट दें, कहीं पर इसको स्किप मत कीजिएगा एंड वीडियो को प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो भी यहाँ पर पीजीटी के स्टूडेंट्स हैं वो भी यहाँ पर देख लेंगे कि आप लोग का कब तक यहाँ पर जो न्यू अपडेट यहाँ पर जारी किया जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हो कि फिलहाल अपडेट तो जारी नहीं किया गया है। आप लोग को वहाँ पर जो बोला गया था कि आप लोग का नेक्स्ट जो प्रीवियस मंडे था, प्रीवियस मंडे तक जो आप लोग का जो है कोई अपडेट जब जारी कर दिया जाएगा, लेकिन अब देख सकते हो नेक्स्ट मंडे से भी यहाँ पर ओवर टाइम हो चुका है। एंड फिलहाल यहाँ तक जो कोई अपडेट देख सकते हो जेएसएससी का ऑफिशियल वेबसाइट में जारी नहीं किया गया, ठीक है। तो जिस तरह का फिलहाल प्रोसेस है यहाँ पर देख सकते हो, टाइम हो सकता है कि और आप लोग का लगे यहाँ, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर देखने वाली बात है कि आप लोग का अगर देखा जाए कि रिस्पॉन्स शीट का, तो रिस्पॉन्स शीट में जैसे कि हो सकता है कि जो भी सब्जेक्ट का आप लोग का यहाँ पर जो ज़्यादा कैंडिडेट्स होंगे, ठीक है, अगर ज़्यादा कैंडिडेट्स वहाँ पर रिस्पॉन्स शीट जो आवेदन दिए होंगे तो हो सकता है कि उस सब्जेक्ट का फिर से यहाँ पर रिस्पॉन्स शीट जारी कर दिया जाए, या फिर हो सकता है कि एक नोटिस आप लोग का जारी किया जाएगा जिसमें कि आप लोग का जिस तरह रिजेक्शन लिस्ट जारी होता है, ठीक है, जिस तरह रिजेक्शन लिस्ट जारी होता है उसी टाइप का एक नोटिस रहेगा जिसमें कि जो भी कैंडिडेट्स का वहाँ पर ऑप्शंस फेरबदल किए होंगे उनका वहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन किया गया होगा, ठीक है, एंड वहाँ पर सब्जेक्ट भी हो सकता है मेंशन कर दिया जाए। इसी तरह का एक नोटिस आप लोग का जारी होगा, नहीं तो फिर आप लोग का जो है सभी सब्जेक्ट का हो सकता है फिर से रिस्पॉन्स शीट को जारी कर दिया जाए। उम्मीद तो लग रहा है कि रिस्पॉन्स शीट फिर से जारी कर देना चाहिए, क्योंकि यहाँ पर जो है बहुत सारे स्टूडेंट का जो है यहाँ पर जो अलग अलग सब्जेक्ट में फेरबदल ऑप्शन है, तो उसको लेके यहाँ जो है जांच का मांग भी रखा गया। तो जांच कब तक होगा, जांच का प्रोसेस देखा जाए तो बहुत स्लो है। यहाँ पर करीबन देख सकते हो दस दिन हो चुका है, फिलहाल कोई अपडेट यहाँ पर जो है ऑफिशियल वेबसाइट में जारी नहीं किया गया। तो हो सकता है कि आप लोग का इस मंथ में नहीं आएगा, हो सकता है फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में आप लोग का यहाँ पर जो है कोई नोटिस आप लोग को देखने को मिले, ठीक है, क्योंकि यहाँ अगर पच्चीस तक नहीं होता है तो फिर उधर हो सकता है कि छुट्टी रहेगा, तो फिर मुश्किल है कि आप लोग का जो है प्रोसेस वहाँ पर हो, वहाँ पर जो प्रोसेस फिर हो, इसलिए जो है ज़्यादा चांसेस लग रहा है कि आप लोग का यहाँ पर जो है, क्योंकि इसमें लंबा टाइम लगेगा, जैसे आप लोग देख भी सकते हो फिलहाल जांच का मांग किया गया तो यहाँ पर थोड़ा सा जो है टाइम लगेगा। तो दस दिन बचा हुआ इस महीने, दस ग्यारह दिन, तो इसमें मुश्किल ही लग रहा है कि आप लोग का यहाँ पर जो है पूरा प्रोसेस को कंप्लीट किया जाए, जाँच जो रखा गया, ठीक है। तो उम्मीद है कि फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी में आप लोग का यहाँ पर नोटिस जारी किया जाएगा एंड उसके बाद ही आप लोग का यहाँ पर रिजल्ट भी जारी किया जाएगा, क्योंकि देख सकते हो फिलहाल जिस तरह आप लोग का पीजीटी का एग्जाम हुआ था, लैब असिस्टेंट का एग्जाम खत्म होने के बाद ही आप लोग का स्टार्ट हो गया था पीजीटी का एग्जाम, लेकिन इतना स्लो प्रोसेस है कि आप लोग का फाइनल आंसर की आते आते जो एक्स्ट्रा दो महीने का टाइम लगा एंड उसके बाद फिर यहाँ पर देख सकते हो कि जो ऑप्शंस फिर बदल हो गया, जिसके कारण जो आप लोग को और यहाँ जो परेशानी का सामना करना पड़ा, जो कि आप लोग का रिजल्ट को लेके है। रिजल्ट में और यहाँ पर जो दिक्कत आ रहा है, रिजल्ट और डिले हो रहा है, ठीक है। तो आप लोग फिलहाल देख सकते हो कोई अपडेट भी नहीं है। एंड जो मैंने बताया यहाँ पर दो नोटिस हो सकता है जारी किया जाए, एक रिस्पॉन्स शीट के रिगार्डिंग जारी हो या, या फिर रिस्पॉन्स शीट ही जारी कर दिया जाए, या फिर एक नोटिस रहेगा जिसमें कि आप लोग का रजिस्ट्रेशन नंबर मेंशन कर दिया जाएगा। तो कोई भी अपडेट आप लोग का फिलहाल यहाँ पर पीजीटी का जो है रिजल्ट के रिगार्डिंग या फिर रिस्पॉन्स शीट के रिगार्डिंग या फिर कोई भी इंपॉर्टेंट नोटिस अगर, अगर 30 से 31 के पहले आ जाता है, ठीक है, अगर आप लोग का इसी मंथ में कोई नोटिस आप लोग का जारी हो जाता है तो आप लोग के लिए अच्छा रहेगा कि आप लोग को ज़्यादा वेट नहीं करना पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर जो खुद एनालिसिस कर सकते हो कि जांच हो रहा है तो फिर आप लोग का यहाँ पर जो थोड़ा सा टाइम लगेगा, ठीक है। तो कभी भी कोई भी अपडेट आएगा मैं आप लोग को सबसे पहले इन्फॉर्म कर दूंगा, ठीक है। तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि कोई भी अपडेट आए सबसे पहले आप लोग को मैं इन्फॉर्म कर दूँ। एंड प्लीज़ रिक्वेस्ट है वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा ताकि जो भी हम पीजीटी का वेट कर रहे हैं बहुत दिनों से कि सर यहाँ पर कब तक यहाँ पर रिस्पॉन्स शीट के लेकर यहाँ पर जो नोटिस जारी किया जाएगा, क्या अपडेट यहाँ पर रिजल्ट का है, तो वो भी यहाँ पर देख लेंगे। तो रिक्वेस्ट है प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से शेयर कर दीजिएगा एंड वीडियो पसंद वीडियो को लाइक भी कर लीजिएगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ न्यू अपडेट का। Thank you.